तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का। मैं हूं डॉक्टर ललित, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, जिससे कि आप सभी लोगों तक हमारे नोटिफिकेशन पहुंच जाएं। और आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज के सेशन में। तो बेल आइकन प्रेस कर लें सभी नोटिफिकेशन के लिए, जिससे आपको एक भी अपडेट मिस ना हो। तो शुरू करते हैं। पहला सवाल फास्ट करेंगे, तेजी से पढ़ेंगे। पहला सवाल है चार सौ छियानवे और तीन सौ अठारह के योग का निकटतम सैकड़े में मान क्या है? The value of sum of 496 and 318 is in the nearest hundred. यानी अप्रोक्सीमेट वैल्यू आपको बतानी है। चार सौ छियानवे और तीन सौ अठारह के योग में निकटतम मान क्या है सैकड़े में, ये आपको बताना है। आठ सौ चौदह, आठ सौ, एक सौ अठहत्तर या सात सौ। तो देखते हैं आपका जवाब क्या मिलता है। द वैल्यू ऑफ, तो देखिए समझ में आएगा कैसे हैं आप जी। तो the value of the sum of nine four ninety six and three one eight is nearest to what. तो देखते हैं आपका जवाब हमें क्या मिलता है, और उम्मीद करेंगे जवाब आपको मिलेगा अच्छे से। टेक केयर, अच्छे से देखिए। ओके, आगे बढ़ते हैं और समझते हैं जवाब क्या मिलता है। उम्मीद करूंगा आपके साल सवाल जो अच्छे से होंगे और तेजी से आप जवाब करने की कोशिश करेंगे। ओके ओके, तो सबने आंसर बी देने का प्रयास किया, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि जब आप, मैंने आपको कल भी समझाया था नियरेस्ट वैल्यू कैसे निकालते हैं, तो सभी लोग धीरे धीरे आ रहे हैं, इसलिए मैं थोड़ा सा स्लो चल रहा हूँ। चार सौ छियानवे में आपने तीन सौ अठारह को ऐड किया तो क्या मिला? आठ से चौदह, नौ और एक दस और एक ग्यारह, चार तीन सात और एक आठ, आठ सौ चौदह। तो आठ सौ चौदह की अगर मैं बात करता हूं आपसे, तो उसने हंड्रेड में पूछा है, तो आठ सौ चौदह किस हंड्रेड के पास है? आपने कहा सर ये हंड्रेड जो किसके पास है, ये आठ सौ के पास है, क्योंकि आप सभी जानते हैं अप्रोक्सीमेट कैसे करते हैं। आठ सौ चौदह अगर आठ से ज्यादा वैल्यू यहाँ पर पांच या पांच से ज्यादा होती तो प्लस एक यहाँ कर देते, अदरवाइज को ऐसे छोड़ देते हैं। राइट ऑप्शन क्या है सर? क्या ये किस डेटा का पेपर का सीटेट है? रागनी, ये तो मुझे भी नहीं पता कौन से डेट में आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। गणितज्ञ प्लेटो के अनुसार गणित एक ऐसी व्यवस्था है जो मानसिक शक्तियों को प्रशिक्षित करने का अवसर प्रदान करता है और सुसुप्त आत्मा में एक नवीन चेतना और नवीन जागृति उत्पन्न करने का कौशल गणित ही प्रदान करता है। यह कथन गणित के किस विषय पर प्रकाश डालते हुए स्पष्ट किया गया है? तो देखते हैं गणित के व्यवहारिक मूल्य, गणित के बौद्धिक मूल्य, सांस्कृतिक मूल्य या गणित के अनुशासनात्मक मूल्य। According to mathematician Plato, mathematics is a subject that provides an opportunity to train mental powers. Mathematics only provides the skills of generate consciousness and new awakening in the dormant soul. तो जवाब क्या है? किस मूल्य की बात हो रही है यहां पर? जी।
तो कॉन्सिक्वेंसेस आपको बताने हैं और यहाँ पर ए ऑप्शन मिला गणित के व्यवहारिक मूल्य, कोई कह रहा बौद्धिक मूल्य, सांस्कृतिक मूल्य, तो बता दें आपको एकदम क्लियर है, कोई भी गलती नहीं है, सब कुछ क्लियर है। अपनी इंटरनेट की अगर आपको सही नहीं दिख रहा है तो थोड़ा सा रिजोल्यूशन बढ़ा लें, 480 पर कर लें, 360 पर कर लें, वीडियो दिख जाएगा। तो राइट ऑप्शन क्या है? देखो गणितज्ञ प्लेटो को ही गणित के मानसिक सिद्धांत का जन्मदाता कहा जाता है। ओके, तो उन्होंने मानसिक शक्तियों को प्रशिक्षित करने की बात की और मानसिक शक्तियों का सीधा संबंध होता है बौद्धिक मूल्य से, कि बालक की जो मेंटल है, व्यवहारिक मूल्य से मानसिक शक्तियों का मूल्यांकन नहीं होता, मानसिक शक्तियां रिलेट करती हैं आपके बौद्धिक मूल्य से। याद रहेगा, इंटेलेक्चुअल वैल्यूज बोलते हैं इनको। तो जो मानसिक वैल्यूज हैं वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के अंदर आती हैं। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, जिन्होंने कहा है एकदम सही जवाब है, कोई गलती नहीं है। सांस्कृतिक मूल्य में आप बात करते हैं तो जिसे हमारे हॉकबिन साहब ने कहा था ना, गणित संस्कृति और सभ्यता का दर्पण है, तो सांस्कृतिक मूल्य आएगा, ठीक है ना। अनुशासनात्मक मूल्य का मतलब एक बच्चा समय पर क्लास में आता, समय पर अपना कार्य पूरा करता, तो अनुशासनात्मक मूल्य में है। बच्चा किसी भी चीज को व्यवहारिक जीवन में लागू करता है तो वो व्यवहारिक मूल्य में आता है। तो चारों मूल्य आपको पता होने चाहिए। प्रश्न आपके सामने है, दीजिएगा जवाब, क्या मिलेगा? 48 माइनस दो सही एक बटा तीन प्लस तीन सही एक बटा छह divided by two is to one by eight is equal to what? Right है रोहित जी, बहुत बढ़िया। तो 48 minus two is to one by three plus three is to one by six divide by two is to one by eight is what? तो सवाल कैसे करेंगे? तो हमें पता ना बोर्ड मास का रूल क्या कहता है कि सबसे पहले आपको इस ब्रैकेट को सॉल्व करना होगा, तो इस ब्रैकेट को ही सॉल्व कर लेते हैं। 48 माइनस ये क्या हुआ, आपने कहा कि सर इसको तो ऐसे कर लेंगे, तीन दूनी छः और एक सात बटा तीन प्लस छः तीन अट्ठारह उन्नीस बटा छः, और ये हो गया ब्रैकेट बंद, इसमें है सत्रह बटा आठ का डिवाइड। तो पहले इसको सॉल्व कर लें, तो आपने कहा 48 माइनस, जब इसका एलसीएम लिया तो छः आया और छः सात दूनी चौदह प्लस उन्नीस, ब्रैकेट क्लोज डिवाइड बाई सत्रह बटा आठ, ये क्या हो गया 48 माइनस का तैंतीस बटा छः और इसको मल्टीप्लाई कर दें तो ये हो जाएगा डिवाइड बाई सत्रह बटा आठ। क्लियर है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अब देखो 48 में छह की गुणा करो तो छह अट्ठे अड़तालीस का आठ का छह चौक चौबीस और चार अट्ठाईस माइनस का thirty three upon sixty six. अब इसको मल्टीप्लाई कर दें आठ बटा सत्रह से ऐसे, तो आठ में से तीन गए पाँच, आठ में से तीन गए पाँच बटा दो बटे छियासठ मल्टीप्लाई बाई आठ बटा सत्रह। इसको डिवाइड करके देखें तो कितना आएगा, आपने कहा डिवाइड कर लो, तो अगर डिवाइड कर सत्रह एकम सत्रह बचे कितने, सत्रह तीन आठ और सत्रह पंजे पिचासी, पंद्रह बार जाएगा ना। ओके, आपने कहा एकदम। अब इसको काट लेते हैं हम, आ, चार दो से दो चौके आठ, दो तीन छः, दो तीन छः, तीन से काटे तीन पंजे पंद्रह और ग्यारह तीन तैतीस और तीन पंजे पंद्रह। Good good noon, very good noon, afternoon, सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। तो अब आपके सामने क्या है, बीस बटा ग्यारह, छः था नहीं, सॉरी इट्स सिक्स, तो तीन और तीन पंजे पंद्रह, तो बीस आना चाहिए इसका आंसर। इट्स सिक्स ना, ऑलरेडी सिक्स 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 कर दिया, सिक्स इट्स सिक्स। ओके, तो क्या करा मैंने, सिक्स था ये, इसको हाँ ये एक सिक्स है, कभी आप इसको दो बार सिक्स लिख दिया है मैंने, एक बार इसको रेज कर देता हूँ जिससे कि प्रॉब्लम ना हो, अभी शायद आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। मैं इसको एक बार फिर से बता देता हूँ, इट्स सिक्स। ओके हाँ अभी ठीक है, क्योंकि तो हौच पोच हो गया था। सिक्स, तो ये कितना हुआ, two fifty five multiply by eight upon six into seventeen, तो सत्रह से डिवाइड करें पंद्रह बार, दो से काटे दो तिया छः, दो चौके आठ, तीन से काटे तीन पंजे पंद्रह, तो पांच चौके बीस, तो twenty is the right answer. A option correct answer होगा। तो ए ऑप्शन दिया है मुझे बहुत तेजी सभी लोगों ने। तो ऐसे बोर्ड मास के सवाल जब आप सॉल्व करते हैं तो कैसे करना है, सिर्फ आपको ब्रैकेट का समझना है कि हाँ ब्रैकेट को ओपन करना है, कब घटाना है और कब डिवाइड करना है। इसको डिवाइड को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया क्योंकि नेक्स्ट टर्म में आप इसको मल्टीप्लाई आसानी से कर सकते हैं। एक और सवाल लूंगा आप लोगों के सामने और उम्मीद करूंगा एक और सवाल आपको मिले। जी नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों को माप का संदर्भ पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? अप्रमाणिक मापों का उपयोग प्रमाणिक मापों के बाद करना चाहिए, प्रमाणिक मापों का उपयोग अप्रमाणिक मापों के बाद करना चाहिए, केवल प्रमाणिक मापों का उपयोग नहीं करना चाहिए, या अप्रमाणिक मापों का उपयोग ही नहीं करना चाहिए। देखते हैं जवाब क्या मिलता है आप लोगों का। उम्मीद करूंगा जवाब अच्छे से मिलेगा। Yes, what is the answer from your side? तो देखते हैं जवाब क्या मिलता है। प्रश्न आपके सामने है और ये मैंने आपको बहुत बार बताया है कि प्रमाणिक और अप्रमाणिक माप यानी जो भी माप का कॉन्सेप्ट है उसको बच्चा कैसे डेवलप करता है, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। तो आपको जवाब देना है कि वो बच्चा कैसे इस प्रमाणिक और अप्रमाणिक मापों के बारे में संबंध ज्ञात करने की कोशिश कर रहा है। और ये मैंने आपको बताया कि जब भी बच्चा माप के संदर्भ को पढ़ता है उसको चार पार्ट में पढ़ना पड़ता है। पहले वो क्या करता है, पहले वो करता है ऑब्जर्वेशन, निरीक्षण और सत्यापन। तो वो पहले निरीक्षण और सत्यापन करता है, पहला स्टेप होता है ये। दूसरे स्टेप में वह अमानक इकाई यानी अप्रमाणिक इकाइयों का प्रयोग करता है। बताऊंगा अभी क्या होती हैं।
तीसरे स्टेप पर आकर वो प्रमाणिक इकाइयों का प्रयोग शुरू कर देता है और चौथे स्टेप पर वो उनमें संबंध बनाना शुरू कर देता है। तो ये चार स्टेप में बच्चा किसी भी माप के संदर्भ को पढ़ने का प्रयास करता है। क्लियर है? तो ये माप का संदर्भ आपको समझ में आया क्या होता है, समझ में आ रहा है? एक मिनट रुकिए, मेरे आपके कमेंट्स क्यों नहीं आ रहे? ठीक है, तो ये माप के संदर्भ को पढ़ने की कोशिश यहाँ पर करता है। तो पहले वाले संदर्भ में क्या करता है वो, वो चीजों को ऑब्जर्वेशन करता है। जैसे मैंने आपको कई बार बताया है कि आपने देखा होगा कि भाई आप, अरे क्या हो रहा है, व्हाट हैपन, एक मिनट दोस्तों, ये अपना आप क्यों बढ़ रहा है आगे। हाँ जी, क्या होता है आपने देखा होगा कई बार कि जब आप बच्चे से बात करते हैं, आप कई बार देखते हैं ना कि मैं इस रास्ते को छलांग मार के कूद जाऊंगा या मैं इसको नहीं कूद पाऊंगा, आपने कई बार ऐसा देखा होगा। तो ये छलांग मारने की बात है ना, जो कूदने की बात है, ये सब क्या है, ये अप्रमाणिक मापों का ही प्रयोग है। ओके, तो जो आप छलांग मार के कूदने की बात करते हैं कि मैं छलांग मार के कूद जाऊंगा, इसको ऑब्जर्व करना, चाहे आप कूदे ना कूदे बाद की बात है, लेकिन माइंड में कैलकुलेशन करते हैं मैं इतना जंप मार दूंगा, दैट इज सबसे अच्छा एग्जाम्पल है सत्यापन निरीक्षण का। उसके बाद बच्चा क्या करता है, एक बिलांद, चार अंगल या एक डिग, इसको मापने की कोशिश करता है, इतना बड़ा, इतना सा, इतना सारा, ऐसी माप सीखता है। उसके बाद वो प्रमाणिक माप यानी मीटर, सेंटीमीटर और किलोग्राम को सीखता है, और उसके बाद वह बच्चा उनके बीच में संबंध बनाता है कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर, कितने मिलीलीटर, कितने हेक्टोलीटर, कितने डेकालीटर। क्लियर है? हाँ, तो क्या होगा, सबसे पहले क्या होगा, निरीक्षण, उसके बाद अप्रमाणिक इकाइयां। तो प्रमाणिक इकाइयों का उपयोग अप्रमाणिक इकाइयों के बाद करना चाहिए। ऑप्शन नंबर ई एकदम करेक्ट है, बहुत बढ़िया, B is the right answer, बहुत बढ़िया। क्लियर है, वेरी गुड। आगे बढ़े, एक और सवाल की बात करते हैं। यदि इक्यावन दशमलव आठ चार बटे जीरो दशमलव चार तीन दो बराबर बारह है, तो आपको बताना है जीरो दशमलव जीरो जीरो पांच एक आठ चार बटे जीरो दशमलव चार तीन दो का मान क्या है। तो देखो इस सवाल को कैसे करेंगे। अगर मैं सवाल की बात करता हूं तो सिंपल देखो, अगर मैं बोलूं पांच एक आठ चार अपॉन जीरो दशमलव चार तीन दो, अब अगर मैं दशमलव बढ़ाने की ये बारह के बराबर है और आपको वैल्यू किसका ढूंढना इस वाले का, तो आपको ये वाला वैल्यू बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपने कहा इसको बनाने के लिए कितने का डिवाइड करना पड़ेगा भाई, यहां देखो अंक कितने, एक दो तीन चार पांच छह अंक बाद दशमलव है, इसमें कितने अंक बाद दशमलव है, दो अंक बाद दशमलव है, दो ही है, तो चार अंक की ओर मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी ना इसमें, तो इसमें कितने का डिवाइड करना पड़ेगा, आपने कहा चार अंक का डिवाइड करना पड़ेगा, तो ये छह अंक बाद पहुंच जाएगा। अगर मैं सिर्फ डिवाइड कर दूं एक हजार का तो कितना होगा भाई, मोटी सी बात देखो, ये इक्यावन है, इक्यावन में आप जब डिवाइड करेंगे तो ये ही तो आ जाएगा, दो अंक बाद इधर को चला जाएगा भाई, दो अंक बाद तो है ही, तो इसको दो अंक बाद और लाना है, तो कितना करेंगे आप, हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देंगे ना, इसमें डिवाइड कर देंगे तो दशमलव यहाँ आ गया, तो दस हजार का इसमें मल्टीप्लाई करने पर ये बन जाएगा। अगर मैं इसमें डिवाइड करूं तो सेम इसमें भी डिवाइड करना पड़ेगा आपको, तो क्या वैल्यू आ जाएगा, जीरो दशमलव zero zero one two, that is the right answer.
ऑप्शन नंबर एक होना चाहिए भाई इसका। सी, नहीं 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 नहीं, जीरो वन टू कैसे हो जाएगा? सोचो सोचो, इसको डिवाइड भी करके देख लोगे तब भी आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है ना। अगर आप इसको डिवाइड करके बात करोगे तब भी आपको आंसर मिल जाएगा, सिंपली अगर आप चाहेंगे तो। तो देखेंगे जब आप क्या मिलता है और आपकी तरफ से किस किस का आंसर सही है। लेट्स सी जी, आगे बढ़े, क्लियर है? दोबारा देख लो, देखो सवाल को अब मैं दोबारा समझाता हूँ। जीरो दशमलव जीरो जीरो एक, एक मिनट रुकना। देखो सिंपल सवाल आपके सामने है कि जब आप इसको मोटी सी बात देखो, आप इसको डिवाइड करना चाहते हैं, ठीक है ना। आपने कहा इक्यावन दशमलव आठ चार में जब आप डिवाइड करते हैं जीरो दशमलव चार तीन दो का, तो वो क्या मिलता है, बारह मिलता है। सवाल समझो, ये बारह दे रहा है, यानी अगर मैं इसमें एक्चुअल में डिवाइड करूं तो ये बारह नहीं आएगा, ये one point point one point two आएगा, है ना। आप एक्चुअल करके देख लो, अगर आप इसमें सीधा डिवाइड करोगे तो you will get answer not like this, क्योंकि इस सवाल में थोड़ा सा आपको समझाया गया कि इसका मान अगर इतना है तो आपको बताना है इसका नीचे वाले से भाग करने पर आगे वाले का मान क्या होगा, क्योंकि जब इसको डिवाइड करोगे it will give you one एक सौ बीस, ये आपको एक सौ बीस देगा, समझ रहे हो ना। या तो इसको एक सौ बीस यहाँ कर देता हूं, अब ठीक है, अभी समझ में आ जाएगा। मैंने इसको एक सौ बीस कर दिया, क्योंकि उसने बारह बोला है तो मुझे एक जीरो कम करना पड़ेगा। देखो तो अगर मैं इसकी बात करता हूं, उसका वैल्यू अगर बारह के बराबर है तो कितने दशमलव लगाओगे इसमें? एक्चुअल सवाल ये है, एक सौ बीस कर लो इसको, अभी आपको क्लियर हो जाएगा। जब मैंने इसमें मुझे कितने अंक बाद दशमलव लेना है, एक दो तीन चार पांच छह अंक बाद दशमलव लेना है, इसमें दो अंक बाद हो रहा है, तो मुझे इसमें कितने का भाग करना पड़ेगा? आपने कहा मुझे दस हजार का भाग करना पड़ेगा, दशमलव छह अंक बाद आ जाएगा। आ रहा है कि नहीं आ रहा? आपने कहा ओके, तो जब छह अंक बाद दशमलव, इसमें भी तो आप दस हजार का डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा? आपने कहा zero point zero one two. अगर मैं इसकी बात करता हूं, अगर ये एक सौ बीस है, जब यहां पर बारह है एक्चुअल में तो क्या होगा, दशमलव एक और बढ़ जाएगा, तो राइट ऑप्शन इसको एक सौ बीस कर लेना आप, तो right option will be zero point zero one two. अभी ठीक है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। सिर्फ मुझे इसमें जब मैं डिवाइड करूंगा दस हजार का तभी तो बनेगा जीरो दशमलव जीरो जीरो पांच एक आठ चार, और नीचे ये वैल्यू बन जाएगी चार तीन दो, तो तभी इसमें भी तो डिवाइड करना पड़ेगा आपको इतने का, दस हजार का जब आप इसमें इस वाले में कर रहे हैं आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? राइट ऑप्शन क्या? ऑप्शन नंबर हाँ दिस वन। अगर मैं यहाँ पर एक सौ बीस, सवाल में एक सौ बीस करता हूं एक्यूरेसी के लिए, क्योंकि इस सवाल में एक सौ बीस होना चाहिए इसीलिए, ठीक है ना। हाँ, इस क्वेश्चन में एक सौ बीस था ये, तो ये इजीली हो जाएगा। अभी क्लियर है, समझ में आया?
ओके, आगे बढ़े, एक सवाल की ओर बात करते हैं। तो ऐसे सवाल बहुत छोटे छोटे होते हैं लेकिन आपको समस्या पैदा कर देते हैं। आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल की बात करते हैं और उम्मीद करूंगा नेक्स्ट वाला सवाल आपको बहुत अच्छे से मुझे मिलेगा, आप देंगे आराम से, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं और एक सवाल की बात करते हैं। क्लियर हो गया है, बहुत बढ़िया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, ये रहा। सबसे उपयुक्त व्यूह रचना जिसका प्रयोग धनराशि के योग की कुशलता को आत्मसात करने के लिए किया जा सकता है। इनमें सबसे अच्छी व्यूह रचना कौन सी है जिसको आप धनराशि के योग की, यानी जो पैसे से संबंधित, धनराशि का मतलब रुपए पैसे, तो रुपए पैसे संबंधित कौशलता को आत्मसात करने के लिए किया जा सकता है। प्रतिरूपों का प्रयोग, भूमिका निर्वाह यानी रोल प्ले, बहुत सारे सवाल हल करना, टू सॉल्व मैनी क्वेश्चंस, और सूचना और संप्रेषण तकनीक यानी ICT, information and communication technology का प्रयोग। तो ये शायद आप सबको पता है ना, ये मैंने बहुत बार बताया है कि जब भी बालक धनराशि से संबंधित कुशलता की बात करता है, जब वो धनराशि को समझने की बात करता है, तो धनराशि पर हमेशा बच्चा रोल प्ले के मेथड से सबसे अच्छा समझता है, क्योंकि बचपन से बच्चे को पैसे से बहुत प्यार होता है। अगर आप उसको सौ रुपए देंगे और मार्केट भेजेंगे सामान लेके, वो आराम से ले आएगा, आपको हिसाब भी दे देगा। लेकिन अगर आप उसको सवाल देंगे वही लिखित रूप में तो वो नहीं कर पाएगा, क्योंकि पैसा उसे पता बहुत प्रीशियस थिंग है। इसलिए हमेशा जब भी धनराशि की बात की बात होगी, पैसे संबंधित बात होगी, उसके योग की कुशलता, उसके घटाव की कुशलता को समझाने के लिए रोल प्ले मेथड सबसे बेहतरीन मेथड होता है। जी हाँ, इनमें से कौन सा सही है? Which of the following is correct? तेजी से बताओ, which of the following is correct, क्योंकि जब आप तेजी से बताओगे तभी आपके सवालों में आगे जाके दमखम आएगा और चीजों को आप समझ पाएंगे। इनमें से कौन सा सही है? Which of the following is correct? Minus sixteen is greater than minus fifteen, minus sixteen is less than minus twenty, minus sixteen is greater than one and minus sixteen is less than minus three. कौन सा प्रॉपर्टी आपको इसमें से सही लग रहा है? तो देखते हैं आपका जवाब क्या मिलता है। Let's see what will be the right answer from your side. यहाँ पर डी ऑप्शन सबसे, कोई बी बता रहा है, कोई डी बता रहा है। देखो समझो, आप सभी जानते हैं कि माइनस में जितनी बड़ी संख्या होती है वो उतनी छोटी होती है, है ना। माइनस में जितनी बड़ी संख्या होती है वो उतनी छोटी होती है। तो अगर मैं माइनस सिक्सटीन की बात करूं तो माइनस सिक्सटीन छोटा है माइनस फिफ्टीन से, क्योंकि माइनस सिक्सटीन एक्चुअल में बड़ा है, इसलिए माइनस फिफ्टीन बड़ा होगा, क्योंकि नेगेटिव में जितनी संख्या छोटी होगी वो उतनी बड़ी होगी और जितनी बड़ी संख्या होगी वो उतनी छोटी होगी। तो ऐसे देखो माइनस सोलह बड़ा होना चाहिए बीस से, ये सही कैसे होगा? इसको अगर सही लिखें तो इसका मतलब ये है माइनस सोलह छोटा होता है माइनस पंद्रह से, गलत लिखा है। यहाँ पर देखें माइनस सोलह बड़ा होता है माइनस बीस से, इसको देखें ये माइनस की वैल्यू कैसे बड़ी हो सकती है, ये तो ऑलरेडी गलत हो गया। अब देखो माइनस का सोलह छोटा है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि माइनस तीन एक्चुअल में छोटा संख्या है, लेकिन माइनस में जितनी संख्या छोटी वो उतनी बड़ी। तो राइट ऑप्शन क्या है? ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही कहा आपने। तो right option option number D होना चाहिए इस सवाल का, minus three is greater than minus sixteen. एक और प्रश्न, D is the right answer. Neetu गणित की अध्यापिका हैं, वह प्राथमिक स्कूल में कक्षा पांच में गणित पढ़ाती हैं। क्षेत्रमिति पढ़ाते समय सबसे पहले वो बोर्ड पर सभी सूत्रों को लिख देती हैं। यह तरीका दर्शाता है, क्या दर्शाता है? निगमन उपागम, आगमन उपागम, व्यावहारिक उपागम, प्रायोगिक उपागम। Neetu is a teacher of mathematics. She teaches mathematics in class fifth in an elementary school. First she writes all the formulas on the board. While teaching mensuration, it shows the way. It's incorporate method, that is deductive method, arrival means inductive method, practical approach, व्यावहारिक उपागम और प्रायोगिक यानी एक्सपेरिमेंटल अप्रोच। क्या बात है, सबको पता है। ए फॉर एप्पल, क्या बात है, बिल्कुल सही बात है, एकदम तालियां आप लोगों के लिए, बहुत अच्छा सा जवाब देते हैं आप लोग। क्यों, इसका रीजन क्या है? क्योंकि अध्यापिका ने सबसे पहले क्या लिख दिया, सूत्र लिख दिए। जब उसने बोर्ड पर सबसे पहले फॉर्मूले चिपका दिए तो यानी नियम लिख दिया। अब नियम से बच्चा सवाल करेगा, और आप सभी जानते हैं कि जब बच्चा रूल टू एग्जाम्पल चलता है, यानी स्टार्टिंग में वो नियम लिख देता है, तो वो कौन सी विधि होती है? नी मीन्स नियम, नी मीन्स निगमन। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ने सही जवाब दिया है। नहीं नहीं अभी नहीं करवाए सारे, वो अब संडे में होगा, वो संडे संडे टू संडे होता है वो पेपर। चलिए, यदि चार की पावर क्वेश्चन मार्क का क्वेश्चन मार्क प्रतिशत बराबर इक्यावन दशमलव दो है, तो प्रश्नवाचक चिन्ह यानी इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा? If four to the power question mark of question mark percentage is equal to 51.2, then the question mark will come in place of. Okay, देखते हैं जवाब क्या मिलता है। आपका जवाब है, आपको देना अच्छा सवाल है, ऐसे सवाल बहुत बार एग्जामिनेशन में बन जाते हैं, इनको सिंप्लीफिकेशन की कैटेगरी में ही रखा जाता है। ओके, तो देखते हैं जवाब क्या मिलता है। यदि चार की पावर क्वेश्चन मार्क का क्वेश्चन मार्क प्रतिशत 51.2 है, दो को समझो, चलो मैं आपको इसको आसान बनाता हूं। मैंने लिखा चार की पावर x का x प्रतिशत कितना है, इक्यावन दशमलव दो है। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, four to the power x का मीन्स गुणा x बटा सौ is equal to fifty one point two. आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, four to the power x into x is equal to fifty one multiply by hundred, तो ये क्या बन जाएगा, दैट इज फाइव वन टू जीरो। तो यानी आपको मिला इक्यावन सौ बीस, है ना, इक्यावन सौ बीस मिल गया ना, आपने कहा ओके। तो अब इसको कैसे करें, आप तो फैक्टर नहीं है तो इसको फैक्टर में कन्वर्ट कर लेते हैं। फाइव वन टू जीरो, तो मैं इसको फैक्टर में कन्वर्ट क्यों करूंगा, क्योंकि मुझे पता है चार लिखा है तो चार की पावर है, तो मुझे चार की पावर चाहिए, तो मैंने चार से डिवाइड किया इसको। चार एकम चार बचा एक, चार दूनी आठ और चार अट्ठे बत्तीस, बारह सौ अस्सी, चार तिया बारह, चार दूनी आठ जीरो, चार अट्ठे बत्तीस।
उसके बाद फिर चार से डिवाइड किया सोलह पंचे अस्सी, चार से डिवाइड किया सोलह पंचे अस्सी, ओह चार चौक सोलह, बीस चौक अस्सी और चार पंजे बीस। ठीक है, तो हमने इस तरह से इसको सॉल्व किया। तो इसके फैक्टर क्या बने, आपने कैसे फैक्टर बने four multiply by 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 five. तो क्या मैं इसको लिख सकता हूं चार की पावर पांच गुणा पांच? तो मतलब क्या हुआ कि four to the power x into x is equal to what, आपने कहा four to the power five into five. अब कंपैरिजन करें, देखो x का वैल्यू यहां पर भी पांच है, इसकी पावर को कंपैरिजन करें तो x का वैल्यू यहां भी पांच है, तो राइट ऑप्शन क्या है फाइव। तो इस क्वेश्चन मार्क की जगह पांच आएगा तो सवाल एकदम सटीक बन जाएगा। Is it clear? आसान था, समझ में आया होगा। ऐसा कोई मेरे साथी जिसको समझ में ना आया हो, मुझे तो उम्मीद है कि बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं रही होगी। क्लियर है? बहुत बढ़िया, आपने बहुत अच्छे से जवाब दिया। एक और प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, सबको क्लियर है ना? क्लियर ना हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। चौथी कक्षा के विद्यार्थी के लिए अधिगम उद्देश्य दिया गया है। विद्यार्थी दशमलव वाली दो संख्याओं की जो कि दशमलव के दो स्थान तक हैं को क्रम में रखने और उनकी तुलना करने की योग्यता रखता है। यह अधिगम का उद्देश्य उल्लेख करता है। प्रक्रियात्मक ध्येय, सुव्यवस्थिता ध्येय, सामाजिक ध्येय, विषयात्मक ध्येय। Learning objective is given for fourth grade students. The students has the ability to order and compare two decimal numbers which are up to two places of decimal. It mentions the purpose of learning, procedural goal, systematic goal, social goal is subjective goal. डरने की जरूरत नहीं, डर के आगे जीत है ऐसा मैंने सुना है, तो ढबुर का घर का ही हो रहा हो। तो राइट ऑप्शन क्या है? ऑप्शन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको जवाब देना है। प्रक्रियात्मक, सुव्यवस्थिता, सामाजिक या विषयात्मक। तो यहाँ पर कोई ए दे रहा है, कोई बी दे रहा है, बहुत बढ़िया। तो ए और बी, प्रक्रियात्मक, सुव्यवस्थिता, इन दोनों पर आपने बहुत अच्छे से जवाब देने का प्रयास किया है, लेकिन आपका जवाब गलत है। बिल्कुल सही कहा, आपका जवाब अधिकांश गलत है। सिर्फ एक जवाब मुझे प्रीति का सही मिल रहा है इसमें, क्योंकि ये विषयात्मक ध्येय की प्रॉब्लम है, दैट इज सब्जेक्ट मैटर है। तो आप सबने गलत चुनाव किया है, ये एक सब्जेक्टिव मैटर है। समझो, एक चौथी कक्षा का विद्यार्थी का उद्देश्य क्या दिया है कि विद्यार्थी दशमलव वाली दो संख्याओं जो कि दो दशमलव तक स्थान क्रम में रख सकता है, यानी वो दशमलव वाली संख्याओं को असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में लगा रहा है, छोटी बड़ी को पहचान पा रहा है। तो आपने अधिगम का उद्देश्य दिया क्या गणित विषय में, तो ये विषयात्मक प्रॉब्लम हुई ना हुई। अगर वो गणित विषय की बात नहीं करता तो हम मान लेते, क्योंकि समस्या प्योरली किससे है, प्योरली किससे कनेक्ट है? प्योरली कनेक्ट है सब्जेक्ट से, क्योंकि उसने किसी किताबों को अरेंज नहीं करा है, उसने दशमलव वाली संख्याओं की बात करी, डेसिमल वैल्यूज के बारे में वो बात कर रहा है, और डेसिमल वैल्यूज प्योरली पार्ट होती है मैथमेटिक्स का, तो ये सब्जेक्टिव गोल है, क्योंकि दैट इज बहुत लोगों का गोल गलत है। राइट ऑप्शन क्या है? विषयात्मक ध्येय, that is subjective goal is the right answer. Clear है भाई, समझ में आ गया? हाँ, ए नहीं होगा। प्रक्रियात्मक एक प्रोसीजरल गोल होता है, प्रोसीजर थोड़ी है इसमें, उद्देश्य पूछा है, उद्देश्य को प्रोसीजर से लगाना थोड़ी होता है, आंसर तो मना करता है एल्गोरिथम को याद करने के लिए। इज इट क्लियर? हाँ, एक और सवाल, तीन बहुत आसान सवाल है। तीन पेंसिल का मूल्य बीस रुपए है, यदि छह दर्जन पेंसिल का मूल्य क्या होगा? तीन दर पेंसिलों का मूल्य बीस रुपए है, तो छह दर्जन पेंसिलों का मूल्य क्या होगा आपको बताना। The price of three pencils is twenty rupees, what will be the value of six dozen pencils? Forty, forty eight, four eighty और फोर हंड्रेड। चलिए दीपेक्षा, अच्छा क्वेश्चन आपको लगा, वेरी गुड। तो देखते हैं जवाब क्या मिलता है। तीन पेंसिल का बहुत सिंपल है भाई, तीन पेंसिल का मूल्य बीस रुपए है, तो एक पेंसिल का मूल्य कितना हुआ? बीस बटा तीन, और छह दर्जन पेंसिल का मूल्य कितना हुआ? आपने कहा बीस बटा तीन मल्टीप्लाई बाई छह। ऐसा मत करना, समझ के करना, हम जल्दबाजी में ऐसा उत्तर कर देते हैं। क्यों? क्योंकि भैया तीन पेंसिल का मूल्य है ये, और आपको छह दर्जन की बात कर रहा है, तो तीन पेंसिल का मूल्य बीस रुपए है, तो एक पेंसिल का कितना? बीस बटा तीन। तो ये छह मत रख देना, ये छह दर्जन है, तो बारह की गुणा करनी पड़ेगी, तो बहत्तर पेंसिल का मूल्य पूछा है उसने, तो क्या होगा? तो सेवेंटी टू पेंसिल का कितना हो जाएगा? बीस बटा तीन इंटू सेवेंटी टू, चौबीस तीन बहत्तर और चौबीस दूनी अड़तालीस, चार सौ अस्सी रुपए। ठीक है, कभी आप इसको सीधा कर दें, ऐसा कई बार हम कर देते हैं, छह का निकाल देते हैं इसमें और डिवाइड के बाद करते हैं तो चालीस रुपए हम इसका आंसर दे देते हैं, वो गलत हो जाएगा जिसने फोर्टी सोचा है। राइट ऑप्शन क्या है? Right option is what? That is option number C. Clear है, बात समझ में आ गई, कोई प्रॉब्लम नहीं थी। हाँ, इसीलिए आपने ए दिया, इसलिए मैंने बताया कि जनरली जल्दबाजी में ऐसा कर देते हैं, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। एक और सवाल लेते हैं। प्राथमिक कक्षा का एक बच्चा संख्या चिन्हों, संक्रियाओं, सिक्कों और घड़ी की सुइयों में अंतर स्थापित नहीं कर पाता है। यह तथ्य इंगित करता है कि बच्चे को निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में समस्या है? श्रवण स्मृति यानी ऑडिटरी मेमोरी, प्रक्रियात्मक स्मृति यानी प्रोसेस मेमोरी, दृश्य प्रक्रमण यानी विजुअल प्रोसेसिंग, या भाषा प्रक्रमण लैंग्वेज प्रोसेसिंग। हाँ, इसलिए तो आपको बता रहे हैं कि इसलिए तो आपको गाइड करने की कोशिश जारी है कि आप एग्जामिनेशन में इस तरह की गलती बिल्कुल ना करें। तो देखते हैं, एक प्राइमरी चाइल्ड स्कूल का बच्चा है, वह संख्याओं, संक्रियाओं, चिन्हों, सिक्कों और घड़ी की सुइयों में अंतर स्थापित नहीं कर पाता, तो वो कौन सी बात से प्रॉब्लम उसको हो रही है ये आपको बताना है। श्रवण, प्रक्रिया, दृश्य या भाषा। तो यहाँ पर मेरे बहुत सारे साथी ने बोला है बी, किसी ने बोला है डी।
किसी ने बोला सी। सवाल को समझो, सवाल को पढ़ने की कोशिश करो। अगर आप सवाल को पढ़ना सीख गए ना तो एक भी गलती नहीं करोगे। बस पढ़ने की आवश्यकता। पढ़ना कैसे कि प्राथमिक क्लास में बच्चा भाई दो संख्याओं में, संक्रियाओं में अंतर नहीं कर पा सकता। जैसे आपने कहा 69 और 96 में बच्चा कई बार कंफ्यूज हो जाता है, वो प्लस की जगह गुणा लगा देता है, भाग की जगह प्लस कर देता है। वो दो सिक्कों में नहीं बता पाता कि छोटा कौन सा बड़ा कौन सा, दोनों में अंतर कौन सा है। वो दो घड़ी की सुइयों में नहीं अंतर बता सकता कि अब इसमें कितने बजे हैं, उसे लगता है दोनों बार सेम बजे हैं। तो ऐसी प्रॉब्लम में उसको प्रॉब्लम क्या है? क्या भाषा संबंधी समस्या उसको आ रही है? नहीं ना। समस्या क्या है? समस्या आ रही है उसको सिर्फ देखने की, दृश्य, विजुअल प्रॉब्लम। तो विजुअल प्रोसेसिंग में प्रॉब्लम है ना भाई, बच्चा घड़ी में समय नहीं देख पा रहा, दोनों सुई में अंतर स्थापित नहीं कर पा रहा, वह दो सिक्कों में अंतर स्थापित नहीं कर पा रहा, तो क्या है उसको? विजुअल प्रॉब्लम है ना भाई। राइट ऑप्शन क्या है? विजुअलाइजेशन, यानी विजुअल प्रोसेसिंग में उसको प्रॉब्लम है, दृश्य प्रकरण में उसको प्रॉब्लम है। बहुत बढ़िया। एक और सवाल तेजी से करते चलो वीर, तुम बढ़े चलो, सवालों को आगे करते चलो। यदि सिक्स, ये एस्ट्रिक है, सिक्स रेक्टेंगल स्क्वायर फाइव का अर्थ क्या है? सिक्स गुणा फाइव प्लस सिक्स गुणा फाइव प्लस सिक्स गुणा five, thirty plus thirty plus thirty is equal to ninety. उसी प्रकार एट स्क्वायर नाइन का मान क्या होगा? तो if six square five, square में एक सिंबल है, इसका मीनिंग ये इस तरह से ही ऑपरेट होता है। तो आपको बताना है आठ स्क्वायर नौ कैसे ऑपरेट होगा, ये आपको बताना है। तो देखते हैं आपका जवाब क्या मिलता है। जी उम्मीद है जवाब अच्छा होगा। यस, तो let's see what will be the answer. C option मिल रहा है। देखो समझो भाई, उसने बोला है अगर मैं सिक्स को ऑपरेट करता हूं इस सिंबल के साथ तो ये क्या करता है, ये इनका दोनों का मल्टीप्लाई करता है और तीन बार करता है। तो यानी दो अगर वेरिएबल आते हैं उन दोनों की मल्टीप्लाई तीन बार कर देता है। तो सेम यहां पर है, अगर मैं लिखता हूं आठ नौ तो इसमें क्या करेगा, इसमें भी तो वही काम करेगा, इन तीनों की मल्टी, दोनों की मल्टीप्लाई तीन बार करेगा ये, यानी क्या होगा seventy two plus seventy two plus seventy two is equal to दो सौ सोलह। राइट ऑप्शन क्या है? टू वन सिक्स। ये सबको पता होगा दो सौ सोलह। बहुत बढ़िया, यानी आपने एकदम सही उत्तर देने की पूरी कोशिश की, प्रक्रिया अपनाया है, बहुत ही अच्छा जवाब आपका आया है, दो सौ सोलह सही जवाब है। तो इसका ये पैटर्न के सवाल होते हैं और पैटर्न में जो उसने पहली वाले ने पैटर्न फॉलो किया है, आप दूसरे वाले में भी वही पैटर्न को फॉलो करेंगे तो आपके सारे सवाल जवाब बन जाएंगे। एक और सवाल, गणित में कक्षा में गणितीय मनोरंजनात्मक क्रियाकलाप तथा चुनौतीपूर्ण ज्यामितीय पहेलियां संबंधी क्रियाकलाप महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि वो गणित में कम सफल विद्यार्थियों तथा मंद गति से सीखने वाले विद्यार्थियों में रुचि उत्पन्न करने में सहायक होते हैं। विद्यार्थियों की उनकी गणितीय कक्षा की एक रूपता तथा दैनिक चर्या के कारण होने वाली ऊब से बाहर चल ले जाते हैं। ये प्रतिभाशाली व्यक्ति को उचित अवसर प्रदान करते हैं। वे प्रत्येक विद्यार्थी की स्थानिक और विश्लेषणात्मक समझ को बढ़ाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर जवाब है, और क्या आपका जवाब है ये तो आप बताएंगे, बस हम तो सुनने को बैठे हैं कि आपका जवाब क्या मिलेगा। Let's see what will be the right answer from your side. Okay, तो वो योग्यता में संवर्धन में सहायक है, बस ये बताना है आपको। मैं पूरा इसको कर देता हूँ जिससे कि कोई प्रॉब्लम ना मिले। ओके, क्लियर है? तो जल्दी से मुझे बताते चलो और मुझे सवाल के आंसर देते चलो। ओके ओके, let's see जी, यस। तो यहाँ पर option A B C D के रूप में आप लोगों के मिल रहे हैं। बहुत सारे बच्चों ने ए बी कहा है, पढ़ रहा हूं मैं, पढ़ा, मैंने पढ़ दिया है उसको। डी बी का है। देखो, मनोरंजनात्मक क्रियाकलाप और चुनौतीपूर्ण ज्यामितीय पहेलियां, खेल, इन सब का एनसीएफ में सिर्फ एक उद्देश्य है कि बच्चों के अंदर रुचि पैदा करना, बच्चों को वो रुचि पैदा करे जिससे कि बच्चा अपने उस विषय के प्रति आराम से उसको पढ़ने की कोशिश करे। स्थानिक चिंतन को बढ़ाएं, विश्लेषणात्मक योग्यता का संवर्धन करने में सहायक है जिससे कि बच्चा इन चीजों को समझ पाए। राइट ऑप्शन डी था। अब देखो, पहला सवाल बहुत बच्चों को लग रहा है सही है, पहला ऑप्शन गलत क्यों है कि जो मनोरंजक पहेली है ना वो सिर्फ कम सफल विद्यार्थी और मंद बुद्धि से गति सीखने वालों के लिए नहीं होती है, वो हर किसी लेवल पर होती है, चाहे बच्चा मंद गति का है, चाहे वो कम सफल है, चाहे वो एवरेज है, चाहे वो कुशाग्र बुद्धि का है, वो हर किसी में रुचि उत्पन्न करने में सहायक होती हैं। तो ये दो में ही नहीं होती हैं, इसलिए गलत था, ठीक है ना। बाकी ये सिर्फ प्रतिभाशाली बच्चों को उचित अवसर नहीं प्रदान करती है, सभी के लिए होती है। और ये क्लियर है एकदम। आप जरा इसको अपनी जो रिजोल्यूशन है उसको बढ़ाएंगे तो ये आपको साफ दिख जाएगा। क्वेश्चन बड़े बड़े होते हैं ना, इसलिए थोड़ा सा जगह कम पड़ जाता है। मैं पूरी कोशिश करता हूं। राम राम जी। ओके टीना, टैग तो नहीं मिल रहा आपका, कमेंट मिल रहा है मुझे। टीना आपका मुझे कमेंट तो आ रहा है जी, आया आपका कमेंट। एक और सवाल, लकड़ी के बक्सों में दस हजार दो सौ नब्बे पुस्तकों को पैक करना है। यदि एक बक्से में कुल अट्ठानवे पुस्तकें पैक हो सकती हैं और एक बक्से का मूल्य पांच सौ अट्ठारह रुपए है, तो पुस्तकों को पैक करने में बक्सों का कुल मूल्य कितना है? ये वन आवर की क्लास होती है, तो आपको बताना है लकड़ी के बक्से में दस हजार दो सौ नब्बे पुस्तकों को पैक करना। यदि एक बक्से में अट्ठानवे पुस्तक पैक हो सकती हैं और एक बक्से का मूल्य पांच सौ अठारह है, तो पुस्तकों को पैक करने में बक्सों का कुल मूल्य कितना होगा? देखते हैं जवाब क्या मिलता है। बहुत सिंपल सवाल है।
देखो, लकड़ी के बक्से में दस हजार दो सौ नब्बे पुस्तकों को पैक करना, यानी कुल मिलाकर कितनी किताबें हैं हमारे पास? दस हजार दो सौ नब्बे, ten thousand two hundred ninety books we have. यदि एक बक्से में 98 पुस्तक आती हैं, अब एक बक्से में 98 पुस्तक आती है तो कितने बक्से लगेंगे? आपने कहा दस हजार दो सौ नब्बे टोटल बुक हैं, एक बक्से में 98 किताबें आती हैं, तो टोटल कितनी किताबें लगी, कुल टोटल कितनी बक्से हुए? तो आपने कहा सर दस हजार को डिवाइड कर दो, दस हजार दो सौ नब्बे को डिवाइड ही तो करना है, तो करो भाई अट्ठानवे एकम अट्ठानवे, तो कितना हुआ दस हजार दो सौ नब्बे, नाइन्टी एट वन नाइन्टी एट डिवाइड करें तो बचा कितना, चार ना जाने का जीरो और नौ, एक सौ पाँच, इतना ही आएगा ना, एक सौ पाँच है ना, हाँ तो एक सौ पाँच आ गया। यानी कुल मिलाकर आपको एक सौ पाँच बॉक्स की आवश्यकता होगी। नहीं आ रहा तो मैंने ऐसे भी कर लो, दस दो सौ नब्बे में मैंने नाइन्टी एट का डिवाइड कर दिया ऐसे, जब डिवाइड किया तो एक बार गया ना नाइन्टी एट, चार बचा, उतारा नौ जाना जाने का जीरो, अब जीरो उतार लिया तो कितना हुआ, ये नौ बार जाएगा, सॉरी पांच बार, आठ पंजे चालीस का चार का पांच नाम पैंतालीस और चार उनचास, ठीक है, इसलिए मैंने कर दिया, इट्स ओके. अब उसने बोला है टोटल आपके पास बक्से कितने, एक सौ पांच बॉक्सेस हैं, और आपके पास कितनी किताबें हैं, कितने एक बक्से का मूल्य आपने कहा पांच सौ अठारह। जब एक बॉक्स का मूल्य पांच सौ अठारह रुपए है और आपके पास एक सौ पांच बक्सों की जरूरत है, तो टोटल कितने रुपए इन्वेस्ट करना पड़ेगा? आपने कहा पांच सौ अठारह गुणा कर दो। इसको दो तरीके से कर सकते थे, सौ प्लस पांच इंटू पांच सौ अठारह, इसकी गुणा करें तो क्या होगा पांच एक आठ डबल जीरो प्लस इसको करें तो आठ पंजे चालीस और पांच एकम पांच और चार नौ और पांच पंजे पच्चीस, ये आ गया, दोनों को जोड़ दो तो जीरो नौ आठ पांच तेरह, दो एक तीन और एक चार पांच, तो चौवन तीन सौ नब्बे आना चाहिए। क्लियर है? बिल्कुल सही। तो ऑप्शन कितना है, चौवन हजार तीन सौ नब्बे रुपए। क्लियर है? बहुत सिंपल सी थ्योरी थी, आपको समझ में आ गई होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई इसको समझने में। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। आगे बढ़ें, एक और सवाल की बात करते हैं फिर और देखते हैं। वन मोर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। कक्षा दो के विद्यार्थियों का सरल आकृतियों, उसके लंबों और किनारों से परिचय करने का सबसे उत्तम उपकरण कौन सा है? अब देखो समझ, कक्षा दो के विद्यार्थियों को सरल आकृतियों को बताना है, उनके लंबों और किनारों से परिचित कराने का सबसे उत्तम उपकरण में से कौन सा है? श्यामपट्ट का यानी black board floor, geo board, three D cells के नोट्स और क्यूब्स। हाँ निकाल सकते हैं बिल्कुल मोन्टू।
यस, ए श्यामपट्ट का तल आप बता रहे हैं, देखो समझो, अगर मैं श्यामपट्ट के तल की बात करता हूं तो श्यामपट्ट का तल सिर्फ एक ही आकृति को दिखाएगा, दैट इज रेक्टेंगल, आप सभी जानते हैं। अगर मैं श्यामपट्ट के तल की बात करता हूं तो श्यामपट्ट का तल सिर्फ आपको एक आकृति दिखा सकता है, और वो क्या होती है, जैसे कि मैंने बताया, that is only and only one thing. What is it? वो आपको सिर्फ दिखा सकता है श्यामपट्ट का तल, वो सिर्फ आयत को दिखा सकता है, इसके अलावा तो कुछ नहीं होगा ना। लेकिन आपको तो सभी सरल आकृतियों के बारे में बात करनी है, तो आपको कोई ऐसी आकृति चाहिए जो इन सभी आकृतियों को एक्सप्लेन करने में आपकी सहायता करे। बात मेरी समझ रहे हो? तो यहां पर आपको कौन सी आकृति होनी चाहिए, क्योंकि श्यामपट्ट के तल की अगर हम बात करते हैं तो श्यामपट्ट का तल सिर्फ आपको एक चीज दिखा सकता है, और वो क्या है वो मैंने आपको बता दिया, क्योंकि श्यामपट्ट का तल सिर्फ आयताकार होता है तो वो सिर्फ आपको आयत चीज दिखा सकता है। मेरी बात समझ रहे हैं आप लोग, करेक्ट है ना? तो यहां पर अगर मैं बात करता हूं जियो बोर्ड की, तो जियो बोर्ड क्या होता है? जियो बोर्ड सभी आकृतियों को शो करने का तरीका है। नहीं, बालक सभी आकृतियों को आसानी से शो कर सकता है कि ये आयत है, ये त्रिभुज है और ये चतुर्भुज है और ये समांतर चतुर्भुज है। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं तो विद्यार्थियों को किनारों से परिचय कराने के लिए देखो थ्री डी सॉलिड जो होती है वो थ्री डी शेप होती है। थ्री डी शेप साधारण आकृतियों में नहीं आती है। क्यूब थ्री डी शेप है, सरल आकृतियों में सिर्फ टू डी आकृतियां आती हैं। तो राइट ऑप्शन क्या है? टू डी आकृति को रिप्रेजेंट करने का सबसे अच्छा साधन क्या है? जियो बोर्ड, क्योंकि जियो बोर्ड के माध्यम से बच्चा टीचर को बता सकता है। और जियो बोर्ड क्या होता है? ये जियो बोर्ड होता है एक लकड़ी का बोर्ड, उस लकड़ी के बोर्ड में आलपिन्स लगी होती हैं और उन आलपिन्स की सहायता से बच्चा डिफरेंट डिफरेंट आकृतियों को बनाते हैं, रबड़ बैंड चढ़ा करके उस पर, और आकृतियों के नाम और उनसे परिचित हो जाते हैं। Is it clear? Right option क्या है? Option number second is the right answer. सरल आकृतियों के बारे में बात हो रही थी और सरल आकृतियां जियो बोर्ड टू डी के लिए होता है, जबकि थ्री डी और क्यूब थ्री डी शेप्स हैं जो इसमें नहीं आते हैं। आंसर जियो बोर्ड है। एक और सवाल, संख्या तीन की घात निन्यानवे को पांच से भाग देने पर शेष रहता है, ये आपको बताना है। एक संख्या आपके सामने है, उसको आपको डिवाइड करना तीन की पावर निन्यानवे को पांच से, तो आपको बताना है क्या आंसर होना चाहिए इसका। मैं रीट के साथ टीना, मैं जो है ना रीट के बैच में तो नहीं हूं, मैं सीटेट वाले बैच में हूं और उसमें सुबह पढ़ाऊंगा मैं सात बजकर तीस, सॉरी छह बजकर पंद्रह मिनट पर। ओके, तो संख्या तीन की पावर निन्यानवे को पांच से भाग देने पर शेष क्या रहता है? आपने कहा सी। चलो देख लेते हैं। देखो समझने की कोशिश करना, मैं आपको सीधी एक बात बताता हूं। हम कई बार ये सोचते हैं कि संख्याओं को हम सॉल्व कर देंगे इजीली, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, हमारा चुटकियों में काम हो जाएगा। Always we think look like that. समझने की लेकिन कोशिश करना साथियों, जब तीन की पावर निन्यानवे की हम बात करते हैं तो हम इसे इकाई के अंक से नहीं करेंगे, हालांकि इकाई के अंक से इसका उत्तर आ जाएगा, लेकिन मैं हमेशा अवॉइड करूंगा कि आप यूनिट प्लेस से सवाल ना करें, कई बार उससे सवाल गलत हो जाते हैं। तो क्या करें, three to the power ninety nine में पांच का डिवाइड करना, तो मैं यहां से ऐसी पावर कॉमन निकालूंगा जो इसको डिवाइड करने पर माइनस का वन प्लस का वन बचा दे।
आपने कहा ओके, तो मैंने यहां से तीन की पावर दो निकाला तो ऊपर क्या बचा, तीन की पावर दो जब मैंने इसमें से बाहर निकाला तो ऊपर क्या बचा, आपने कहा सर तीन की पावर दो निकालने से बाहर बच गया उनचास और तीन की पावर एक ही बच गया। बात समझ में आ रही है? द नंबर, ओके, इसको 99 कर लो भाई, माफ करना, इस 99, ओके ओके, इसको करेक्ट कर लेना, ये 99 होना चाहिए था, 98 कैसे रह गया, चलो कोई बात नहीं है, मैं इसको भी देख लेता हूँ। इज इट क्लियर? तो सवाल इस तरह से करना था, तो ये किस किस को आता है करना, मुझे बताएगा कौन किस किस को आता है ये सवाल करना? ये मैंने आपको कई बार बताया भी हुआ है, कई बार आपको समझा भी चुका हूँ कि इन संख्याओं में कैसे आंसर निकालते हैं और आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। ओके चलिए देखते हैं जवाब क्या मिला आपका। जी समझ लो सवाल में क्या मतलब मीनिंग, मैं इसको साफ कर देता हूँ। ओके नाउ इट्स फाइन। चलिए देख लेते हैं जवाब क्या मिला। अब देखो तो हमने क्या काम किया, हमने इसमें से कितना कॉमन निकाला, दैट इज टू, क्योंकि तीन की पावर तीन नौ होता है तो नौ की पावर उनचास मल्टीप्लाई बाय तीन की पावर एक अपॉन पांच। जब पांच से आपने डिवाइड किया तो माइनस का एक की power forty nine multiply by three upon five, तो माइनस एक की पावर जब ऑड नंबर होता है तो ये माइनस एक ही देगा ना, तो माइनस एक multiply by three by five, तो माइनस का तीन बटा पांच, और माइनस का तीन तो रिमाइंडर नहीं होता है, माइनस का तीन रिमाइंडर नहीं होगा क्योंकि आंसर को आप नेगेटिव नहीं लिखेंगे, उसको हमेशा पॉजिटिव लिखेंगे। तो कैसे करेंगे, पांच माइनस का तीन बराबर दो, that is the right answer. पता नहीं चार, आपने रटा हुआ सवाल लिखा हुआ है, चार बोल रहे हैं, चार नहीं आएगा दोस्तों, आंसर विल बी टू। इसको आप देखो यूनिट प्लेस करने की कोशिश करो तो भी हो जाएगा, देखो है ना, आप यूनिट प्लेस से करते हो ना सवालों को। आपने कहा तीन की पावर निन्यानवे, तो तीन की पावर चार आपने एक तरफ निकाल लिया, तो तीन की पावर चार आप एक तरफ निकालोगे ऐसे, चार से कटने वाली संख्या कितनी हो जाएगी, आपने कहा नाइन्टी सिक्स है ना, और मल्टीप्लाई बाय तीन की पावर तीन एक तरफ दिया बटे पांच, इसका तो इकाई का अंक एक आता है, तो सत्ताईस में आप पांच का डिवाइड कर दो, पांच पंचे पच्चीस और दो सत्ताईस, तब भी दो बच जाएगा, ठीक है ना। हाँ एक बार बता देते हैं, देखो ये तो हुआ यूनिट प्लेस से, मैं इसको हमेशा मना करता हूं क्योंकि यूनिट प्लेस से आपके हमेशा उत्तर सही नहीं होंगे, इस बात को समझ लेना। यूनिट प्लेस से हमेशा उत्तर सही नहीं आएगा, कई बार आपका गलत हो जाता है। फिर समझ लो, दोबारा से बता देता हूं, ध्यान से समझना। देखो जब भी हम लिखते हैं three to the power ninety nine upon five, तो इस वाले ऊपर वाले पार्ट में से मैं ऐसी कॉमन संख्या निकालता हूं जिसे नीचे वाली संख्या से डिवाइड करने पर या तो उसके एक पहले या उसके एक बाद आंसर आए। तो मैं तीन की पावर अगर दो करता हूं तो तीन तीन नौ होता है, मैं अगर मैं तीन की पावर दो बाहर निकालता हूं और पांच से डिवाइड करूं तो तीन तीन नौ हो गया ना, बटे पांच। तो अगर मैं पांच का डिवाइड करूंगा तो पांच दूनी दस, तो एक माइनस का रिमाइंडर मुझे बच गया, है ना।
अभी मैं इसको पढ़ाऊंगा दोबारा से पूरे कोर्स को, टेंशन मत लेना। तो कितना होगा, तीन की पावर दो बटा पांच आपने कर दिया, ओके, तो नौ बटा पांच। इज इट क्लियर? आपने कहा क्लियर है साहब। यानी इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं तीन की पावर दो यहां से निकालता हूं तो 99 में से जब दो कॉमन निकाला तो उनचास बार गया, एक शेष बचा जो यहाँ पर आ गया बटा पांच। तो तीन तिया नौ की पावर फोर्टी नाइन मल्टीप्लाई बाय तीन बटा पांच। जब आपने पांच से डिवाइड किया नौ को तो कितना आया, माइनस का एक आया ना remainder, that is forty nine multiply by three upon five, और माइनस एक की पावर ऑड नंबर है तो माइनस एक ही रहेगा अपॉन पांच, तो ये माइनस का तीन बटा पांच आया। रिमाइंडर कभी भी नेगेटिव नहीं होगा, जब भी आप फाइनल आंसर करेंगे इट शुड बी पॉजिटिव, याद रखिएगा वो हमेशा पॉजिटिव में जाएगा। तो इसको पॉजिटिव कैसे करेंगे, अगर ये प्लस में होता तो इसको यहीं छोड़ देते, एक्चुअली माइनस में तो नीचे वाले से इसको कम कर दो, दैट इज द राइट आंसर। अगर आपको रिमाइंडर थ्योरम नहीं आता मैं पढ़ा दूंगा रिमाइंडर थ्योरम यहाँ पर, ओके। अगर आपको रिमाइंडर थ्योरम नहीं आ रहा है तो मैं रिमाइंडर थ्योरम समझा दूंगा कैसे इसको करते हैं, it will take some time, so मैं क्लास लॉन्च कर दूंगा रिमाइंडर थ्योरम की, डोंट वरी, परेशान ना हो आप, ओके, प्रॉमिस। एक और सवाल बताओ, नीतू कक्षा चार की छात्रा है, वह गणित के प्रश्न हल करते समय इस प्रकार की त्रुटियां करती है। बयालीस और उनचास का अंतर निकालने के लिए वो बारह माइनस उन्नीस बराबर माइनस सात लिख देती है। उसके इस प्रकार हल किए गए उत्तर से स्पष्ट होता है कि उसे घटाव की क्रिया नहीं आती है, उसके द्वारा हल किया गया प्रश्न सही है। इस प्रकार के प्रश्न उसके पाठ्यक्रम में नहीं है। उसे घटाना तो आता है परंतु बड़ी संख्या से छोटी संख्या घटाना उसको नहीं आता है। ये सवाल है। तो देखते हैं जवाब क्या मिलता है। इसमें कुछ मिस हुआ है दोबारा से, एक मिनट रुकिएगा, इसमें कुछ छूट गया है ऑप्शन में, मैं कर दूं, मैं इसको लिख देता हूँ, डोंट वरी, टेंशन ना लिया करो आप। सवाल में कुछ मिसिंग है तो उस मिसिंग पार्ट को हम कंप्लीट कर देते हैं, ठीक है। अभी क्लियर है ना, अभी समझ में आ गया होगा। चलिए यस, अब आपका जवाब मिलेगा, क्या मिलेगा, ओके। और उम्मीद है कि आपका जवाब हमें अच्छे से मिलेगा, don't worry. D, option D बता रहे हैं सबसे ज्यादा, क्यों मतलब क्या होगा डी में भाई, देखो नीतू कक्षा चार की छात्रा है, उसने क्या कहा, उसने कहा कि दोनों का अंतर निकालो। अगर मैं आपसे बोलता हूं, ध्यान से समझना, फॉर एग्जाम्पल ये टिल्लू है और ये हमारी रामप्यारी है, ठीक है ना। अब टिल्लू के पास बीस रुपए हैं, रामप्यारी के पास आठ रुपए हैं, तो दोनों का अंतर कितना है, दोनों के रुपए में अंतर कितना है, आप बताओ मुझे, दोनों के रुपए में कितना अंतर है? आपने कहा बारह।
अब इसको अपोजिट कर लेते हैं। मैंने कहा टिल्लू के पास आठ रुपए हैं और रामप्यारी के पास बारह बीस रुपए हैं या बारह रुपए हैं, बीस ही कर लेते हैं। अब इनका डिफरेंस कितना है? आपने कहा बारह रुपए। तो जब अंतर निकालते हैं इट ऑलवेज बी पॉजिटिव, क्योंकि जब अंतर लिखते हैं तो हमेशा वो पॉजिटिव में आता, नेगेटिव में नहीं जाता। तो उसने गलती कहा, उसको बोला अंतर निकालो, घटाने के लिए नहीं बोला। तो उसने क्या काम किया, बारह में से उन्नीस घटा दिया और माइनस सात लिख दिया, क्योंकि अंतर तो हमेशा पॉजिटिव होता है। तो प्रॉब्लम क्या, उसे घटाव नहीं आता, घटाया तो उसने सही है भाई, बारह में से उन्नीस कम करेगी तो माइनस का सात है, ये तो उसे आता है। उसका प्रश्न किया गया, अगर उसने जैसे प्रश्न किया ये वाला बारह माइनस उन्नीस सही लिखा है, इस प्रकार के पर उसके पाठ्यक्रम में तो गलत लिखा है। उसे घटाना तो आता है, परंतु बड़ी संख्या से छोटी संख्या को घटाने का उसे बोध नहीं कि बड़ी संख्या से छोटी संख्या को घटाया जाता है जब अंतर निकाला जाता है, इस बात का बोध नहीं है। इसलिए राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर फोर आपने एकदम एक्यूरेट आंसर दिया है, कोई गलती नहीं है, कोई गलती आपने नहीं की, बहुत बढ़िया। तो इसी तरह की गलती आपको नहीं करनी है और सवालों को आगे बढ़ते जाना है और सवालों को करते जाना है, और इसी तरह के सवालों को आप करते जाएंगे और बाकी के प्रश्न आपके सामने अब कल आएंगे नेक्स्ट सेशन में। तो ये सेशन आपको कैसा लग रहा है मुझे जरूर बताएं, और मुझे बताएं कि आपको सेशन में और हमसे क्या रिक्वायरमेंट है, आप क्या पढ़ना चाहते हैं, वो सब हमें कमेंट सेक्शन में करके जरूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलो। तो don't forget to subscribe our channel. Thank you.